कांग्रेस ने 100 से ज्यादा सीटों पर नाम तय कर लिए हैं। हालांकि ये भी संभावनाएं जताई जा रही हैं कि बीजेपी के बड़े नेताओं को चुनाव में उतारने के बाद कांग्रेस अपनी रणनीति में बदलाव कर सकती है। नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला मध्यप्रदेश-छत्तीसगढ़ और आपके साथ मैं हूं राधा बकुत्रा। आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं कि कांग्रेस कब अपने उम्मीदवारों की नामों की सूची ऐलान करेगी। बता दें कि madhya pradesh विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने भले ही अपनी सूची आचार संहिता लगने से पहले ही जारी कर दी, लेकिन कांग्रेस प्रत्याशियों के चयन को लेकर कोई जल्दबाजी नहीं दिखा रही। हालांकि कांग्रेस ने अपने 100 से ज्यादा सीटों पर प्रत्याशियों के नाम तय कर लिए हैं और ये कयास लगाए जा रहे हैं कि 5 अक्टूबर के बाद कभी भी कांग्रेस अपनी पहली सूची जारी कर सकती है। तो वहीं madhya pradesh विधानसभा चुनाव नवंबर में प्रस्तावित है। अक्टूबर माह के दूसरे सप्ताह में आचार संहिता कभी भी लग सकती है। इससे पहले बीजेपी ने अपने उन्नासी प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। अब कांग्रेस की सूची का इंतजार है। तो वहीं कांग्रेस पूरे प्रदेश में 7 jan akrosh yatra निकाल रही है। इसके समाप्त होने के पहले कांग्रेस यदि सूची जारी कर देती है तो पार्टी में टिकट नहीं मिलने से नाराज और विरोध सामने आ सकता है। ऐसे में पार्टी 5 अक्टूबर को jan akrosh yatra समाप्त होने के बाद कभी भी अपनी सूची जारी करने की संभावनाएं बताई जा रही हैं। आगे अगर बात करें तो कांग्रेस के पैनल में आए सिंगल नामों को दिल्ली में हरी झंडी मिल गई है। इन नेताओं को चुनाव में जुट जाने के निर्देश भी दिए गए हैं। पार्टी सूत्रों के अनुसार कमलनाथ की अनुशंसा पर ज्यादातर टिकट तय होंगे। हालांकि ये भी संभावनाएं जताई जा रही है कि भाजपा के बड़े नेताओं को चुनाव में उतारने के बाद कांग्रेस अपनी रणनीति में बदलाव कर सकती है। कांग्रेस ने अपने 100 से ज्यादा सीटों पर प्रत्याशियों का नाम चयन कर लिया है। दिल्ली में 13 और 14 सितंबर को कांग्रेस की स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक के नामों पर मोहर लग गई है। इनमें 60 से अधिक वर्तमान विधायक है, बाकी नए चेहरे शामिल हैं। पार्टी सूत्रों का कहना है कि कांग्रेस अधिकतर विधायकों को टिकट दे रही है। सर्वे में जिन विधायकों की स्थिति ज्यादा खराब सामने आई है उनका ही टिकट काटा जाएगा। कांग्रेस की स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष भंवर जितेंद्र सिंह समेत अन्य पदाधिकारी साफ कर चुके हैं कि पार्टी इस पर जित, इस बार जिताऊ उम्मीदवारों को ही टिकट देगी। इसके लिए पार्टी काफी मेहनत कर रही है। क्षेत्र में स्थानीय कार्यकर्ताओं के फीडबैक के साथ पार्टी ने अलग-अलग सर्वे दावेदारों की रिपोर्ट तैयार करवाई है। बता दें कि पिछली बार madhya pradesh में कांग्रेस की सरकार बनी थी। कांग्रेस 114 और भाजपा 109 सीट पर जीती थी। हालांकि 2020 में ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने समर्थक विधायकों के साथ भाजपा में शामिल हो गए, जिसके बाद कांग्रेस की सरकार गिर गई और फिर बाद में बीजेपी की सरकार madhya pradesh में बन गई थी। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हमारे चैनल के साथ।
अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।